नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का। दिवाली की बहुत बहुत ढेरों शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी जी का वास आपके घर में हो, आपकी हर संभव इच्छा की पूर्ति हो, आगे आने वाला समय आपके लिए अनुकूल रहे और इस दिवाली से लेकर के और अगली दिवाली तक आपके जीवन में खूब धन वर्षा हो। क्योंकि कुछ तो ऐसे हैं जो बहुत सामर्थ्यवान हैं, जिनके लिए तो धन की वैल्यू भी उतनी नहीं है, क्योंकि है ही इतना पैसा। और कुछ ऐसे हैं जिनको पाँच रुपये दस रुपये भी बहुत सोच समझ के खर्च करने पड़ते हैं। दोस्तों, मैं तो यही प्रार्थना करता हूँ कि इस दिवाली आपके घर में खुशियाँ आएँ, आपको ईश्वर अच्छा स्वास्थ्य दे, माँ लक्ष्मी धन के रूप में स्थायी रूप में आपके जीवन में आए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और आएंगी कैसे? जब आप उनको बुलाओगे, और बुलाने के लिए आपको एक अच्छे मुहूर्त में उनका पूजन करना पड़ेगा, तभी आपको आनंद आएगा, तभी आपकी पूजा सफल होगी। अन्यथा कई बार क्या होता है कि हम किसी को अपने घर में बुला रहे हैं पर हमने निमंत्रण ही गलत समय पर दे दिया, तो वो मीटिंग सार्थक नहीं हो पाती और उस मी, वो मीटिंग अंजाम तक नहीं पहुंच पाती। ऐसे ही दिवाली पूजा के अंदर सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जान लीजिए ध्यान से कि लगन का सबसे बड़ा प्रभाव होता है कि किस लगन के अंदर हम दिवाली का पूजन कर रहे हैं। देखिए, चर लगन होती है, स्थिर लगन और द्विस्वभाव लगन होती है। चर में व्यक्ति का जो नेचर है वो चलायमान होता है और स्थिर लगन के अंदर वो स्थिरता के साथ काम करता है। दो स्वभाव में दोनों लगनों का मिलन होता है। अब आप धन चाहते हैं तो आप कभी ये नहीं चाहेंगे कि आपके पास धन आए और चला जाए, आए और चला जाए, यानी कि चर लगन में तो नहीं चाहेंगे। आप हमेशा यही चाहोगे कि स्थिरता के साथ में मेरे पास पैसा रहे, आए और माँ लक्ष्मी स्थायी रूप में मेरे घर में विराजमान हो। तो इसीलिए हमारे को सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आखिर लगन कौन सी चल रही है, और उसी लगन में यदि आप पूजा करते हो तो उसका जो फल है वो कई गुना अधिक बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो लगन का प्रभाव है ये आपके जीवन में कब से कब तक रहेगा, यानी कि दिनांक 12 तारीख को दिवाली का शुभ मुहूर्त, वो आप जान लीजिए, एक पेपर पेन ले लेना, ध्यान से देख लेना, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से शोध करके इस मुहूर्त को हमने निकाला है।
मेरी रिसर्च के अनुसार, ज्ञान के अनुसार सबसे अच्छा समय रहेगा शाम को पाँच बजकर चालीस मिनट से लेकर के और सात बजकर छत्तीस मिनट तक। यह अवधि लगभग एक घंटे और चौवन मिनट की रहेगी और इसमें जो प्रदोष काल रहेगा वो पाँच बज के उनतीस मिनट से लेकर और आठ बज के सात मिनट तक। ये काल बड़ा अच्छा होता है प्रदोष काल। सूर्यास्त के बाद का जो ये समय होता है लगभग डेढ़ पौने पौने दो घंटे का समय, ये प्रदोष काल में आता है। बहुत शुभ होता है ये समय। इस समय में पूजा पाठ पद्धति का विशेष लाभ होता है। तो यानी कि ये प्रदोष काल का समय बताया और इसी टाइम पीरियड में पाँच बजकर चालीस मिनट से लेकर के और सात बजकर छब्बीस मिनट तक आपको शुभ की चौगड़िया का लाभ प्राप्त होगा। देखिए, शुभ की चौगड़िया होती है, लाभ की होती है, अमृत की होती है, उदेग की होती है, रोग की होती है और काल की होती है। ये छह प्रकार की चौगड़िया होती हैं। अब इनमें से शुभ, लाभ और अमृत सबसे अच्छी होती है। तो शुभ की चौकड़ी आपको मिल रही है पाँच चालीस से लेकर के शाम को सात बजकर छत्तीस मिनट के बीच में, ये टाइम शुभ हो गया। आपको इसी बिटवीन में एक प्रदोष काल भी मिल रहा है जो मैंने आपको बताया, आ, इसकी अवधि भी बताई साढ़े पाँच से और आठ बज के सात मिनट तक। तो यानी कि आपके लिए पूजा का जो सबसे अच्छा समय है वो छः से और सात बजे के बीच में रहेगा शाम को। ये टाइम ऐसा है जो मिड पार्ट होगा पूजा का, तो इसमें अगर आप करते हैं तो अति उत्तम है, नहीं तो पाँच चालीस के बाद आप शुरुआत कर सकते हैं। दोस्तों, अब विषय आता है लगन का, जो सबसे महत्वपूर्ण होता है। दो नंबर लगन, पाँच नंबर, यानी कि वृष लगन, सिंह लगन, वृश्चिक लगन और कुंभ लगन, ये होती हैं स्थिर राशियां, इनको स्थिर लगन कहा जाता है। तो वृष लगन की जो शुरुआत हो रही है वो पाँच चालीस से ही हो रही है और सात बज के छब्बीस मिनट तक चलेगी, यानी कि ये बड़ा अच्छा हो गया अब आपके लिए। ये समय आपको स्थिर लगन का मिल गया है, यानी कि स्थायी रूप में आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास होगा। तो आपके लिए वृष लगन सबसे श्रेष्ठ निकल के आई। अब अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पर और आगे की, देखिए ये टाइम मेरी तरफ से सबसे रिकमेंडेड है, क्योंकि जैसा मैंने बताया शुभ की चौकड़ियाँ शुरू हो जाएंगी साढ़े पाँच बजे से सात बज के आठ मिनट तक चलेंगी। मैंने आपको बताया कि पाँच चालीस से लेकर के और आपका सात बज के छब्बीस मिनट तक ये वृषभ लगन चलेगी। मैंने आपको बताया कि प्रदोष काल साढ़े पाँच से और आठ बज के सात मिनट तक चलेगा। तो सबसे बेस्ट टाइम क्या निकल के आया, छः से और सात बजे के बीच में। इस बीच में आप करिए, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, और साढ़े सात से पहले पहले पर कर लीजिएगा। अब बहुत से लोग ऐसे होंगे जो नहीं कर पाएंगे, लेट हो जाएंगे या अपने काम पर होंगे, किसी भी रूप में होंगे। तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर हम इसको थोड़ा सा और डिले भी करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा आप अमृत की चौकड़िया में कर सकते हो, जो सात बज के आठ मिनट पर स्टार्ट होगी और आठ बज के सैंतालीस मिनट तक चलेगी। इस टाइम पीरियड में आप कर सकते हो, पर ये उसमें लगन अच्छी नहीं आएगी, उसमें लगन वीक हो जाएगी, उसमें दो स्वभाव लगन हो जाएगी, इसलिए वो ठीक नहीं होती। चर स्थिर और दो स्वभाव, तो दो स्वभाव में डबल हो जाता है। लक्ष्मी जी आएंगी भी जा भी सकती हैं, आएंगी जाएंगी, ऐसा योग रहेगा, तो इसमें मिश्रण हो जाता है। फिर भी आप इस टाइम का भी लाभ उठा सकते हैं। इसके बाद फिर एक सिंह लगन आती है और वो लगन आपकी रात के समय पे प्रारंभ होगी। जी हाँ, वो शुरू होगी रात को बारह बज के बारह मिनट से लेकर के और रात को ढाई बजे तक। अब इस टाइम पर तो मैं आपको सलाह नहीं दूंगा। अब वो इसलिए नहीं दूंगा कि उसका भी एक कारण है, और उसका विशेष कारण ये है दोस्तों कि रात में अमावस्या की रात होती है दिवाली के दिन, तांत्रिक क्रियाओं का और ये समय अच्छा नहीं होता, तो रात में काल का प्रभाव बढ़ जाता है और काल की चौकड़ियों का प्रभाव बढ़ जाता है। तो इस वजह से मैं आपको सजेशन नहीं दूंगा रात में करने के लिए। हाँ, जो लोग सिद्धियां कर रहे हैं उनके लिए ये समय ठीक रहेगा, रात में वो कर सकते हैं, बारह बजे के बाद कर सकते हैं, बारह साढ़े बारह के बाद में वो कर सकते हैं, वो टाइम आपके लिए अनुकूल दिखाई देता है। और अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि एक होता है निषिद्ध काल। निषिद्ध काल के अंदर लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त होता है, पर आप लोगों के लिए नहीं, वो होता है जो सिद्धियां करते हैं उन लोगों के लिए, जो रात को ग्यारह बज के चालीस मिनट से शुरू होगा और साढ़े बारह बजे तक चलेगा, बावन मिनट का रहेगा। तो इसमें सिंह लगन का भी प्रभाव सवा बारह से स्टार्ट हो जाएगा आधी रात को। तो ये आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है, तो जो आपके लिए एप्लीकेबल है वो मैंने भी आपको बताया। तो दोस्तों इस चीज़ का आपको ध्यान रखते हुए दिवाली के पर्व को मनाना चाहिए। आपको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। रविवार का दिन है और संडे के दिन जो विशेष रूप से चौगड़ियाँ रहेंगी, रात को बारह बजे से शुरू हो जाएंगी काल की, तो वैसे भी ठीक नहीं है। तो जो समय मैंने बताया इसका आपको लाभ उठाना चाहिए। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये दिवाली आपके लिए बहुत आनंददायक रहे, लाभदायक रहे। और एक और वीडियो मैं आपको बताऊंगा जिसमें आपको लक्ष्मी पूजा की विधि बताऊंगा, तो जुड़े रहिए। आपसे इजाज़त चाहता हूं। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।